सीरियल मन की अवाज प्रतिग्या के सज्जन सिंग यानि एक्टर अनपम शाम का आठ अगस्त की रात को निधन हो गया उनके निधन के बाद बॉलिवूड और टीव इंडस्टी सदमे में है अनपम शाम जी जिनने सीरियल प्रतिग्या से मिली खास पहचान और वो घर-घर में सज्जन सिंग के नाम से मशूर हो गये टीवी स्टार पुजा गौर ने अपने सोचल हैंडल पर दिवंगत एक्टर अनपम शाम जी के साथ अपने पिक्स को शेर करते हुए नीचे कैप्शन में लिखा प्रतिग्या और सज्जन सिंग्ठाकुर भले ही विपक्षी विचारधारा के रहे हो लेकिन बाउजी और बिटिया का संबन बहुत खास था आपनी मुझे अपनी शरण में लिया शब्दों के सही उचारण सिखाए जिस तरह एक सिक्षक बन कर जश्वशी पत की ओर निद्शन किया उसके लिए मैं आजीवन अभारी रहूंगी आपकी दी हुई हिंदी साहित की अनमोल किताबें आज भी मेरा हाथ थामे हुए हैं आपके इसने सरक्षण और आपकी अतुल्निय पतिभा की कमी महसूस होगी इश्वर आपकी आत्मा को शानती दे वहीं दूसी तरब सीरेल पतिग्या सीजन टू में साथ काम करने वाले कलाकारों ने वही दिवंगत एक्टर अनपम शाम जी को दी है सोशल हैंडल पर अश्रपूर शद्धान चली टीवी स्टार साचल त्यागी ने अपने सोशल हैंडल पर अनपम शाम जी के साथ पिक्स को शेर करते हुए लिखा रिब बबुची, I am so fortunate to have work with you, waiting till we meet again वही सेरिल में कोमल का करदार निभाने वाली एक्टरेस पार्वती शेगल ने भी अपने सोशल हैंडल पर लिखा लंबा चोड़ा पोस्ट पार्वतीन लिखा मैं खुद को सौभागे साली महसूस कर रही हूँ कि मैंने अनुपम शाम ओजा सर्जे से बेहतरीन एक्टर के साथ काम किया विप दिग्या के असली चरा थे और ठाकुर सर्जन सिंग के चरिद्र का परियाय बन गए जिसे उन्होंने गरिमा और शिष्टा के साथ निभाया मैं उनकी बेटी की भूमिका निभा रही थी जिसे वो बहुत प्यार करते थे वो हर फ्रेम में एक महान ब्यक्ति थे मैंने हमेशा उन्हें आन और आफ स्कीन बाउजी के रूप में संभूधित किया और उनके लिए मैं उनकी प्यारी बेटी कोमल थी जिसे वो कोमलिया भी कहते थे सेट पर उन्हें देखकर ही मैंने डायलाग डिलेवरी की महारत हासिल की और पॉज, टैमिंग और डिक्शन का महत्व सिखा वे अपने आप में एक संसा थे सेट पर बाउजी एक महान प्रेरक शक्ति थे जिन्होंने मुझे हमेशा एक बेहतर इंसान और अबनेता बनने के लिए और एक्टर बनने के लिए प्रेदित किया शॉट्स के बीच में वो हमें एनसडी के दिनों की मनुरम कहानियों से रूबरू कराते थे जो अबने और अबनेताओं की दुनिया के बारे में उपियोगी सिजहों से भरी थी उन्होंने हमें कैमरे का सामना करने से पहले कड़ी मेहनत और सौधानी पुरग तयारियों का मूल सिखाया वोक्सर कहा करते थे अबिनों शब्दों के बीच का खेल है या हम जो करते हैं शब्दों के बीच में होता है उसे अभिने कहते हैं मैं आने वाले वर्षों में उनकी प्रस्तिदी को याद करूंगी और उनकी दिवंगत आत्मा के लिए प्रातना करूंगी मैं सीरिल प्रतिग्या में केसर का करदा निभाने वाली एक्ट्रेस अलिका शेक ने भी दिवंगत आक्टर अनपम शाम जी को याद करते हुए दी है अपनी शद्धानजली और लिखा वी विल आलवेज मिस यू बाबो जी वही एक्टर आशिश कापूर ने भी अपने सोशल हैंडल पर दिवंगत आक्टर अनपम शाम जी के पिक्स को शेर करते हुए उन्हें शद्धानजली दी है